गणित बच्चों को इतना कठिन क्यों लगता है, क्या आप बता सकते हैं? मैं बताता हूं, क्योंकि बच्चों बच्चों ने आज तक गणित को समझने की कोशिश ही नहीं की है। उन्होंने उसका बेसिक कंसेप्ट नहीं समझा है। कुछ क्वेश्चन को सीख तो लिया, कुछ ट्रिक के साथ सीख लिया, कुछ एक आध क्वेश्चन अच्छे से सीख लिया, लेकिन क्वेश्चन को पढ़ा कैसे जाता है, उसको समझा कैसे जाता है, क्वेश्चन को समझने के बाद क्वेश्चन की लाइन से ही हमें आंसर को कैसे सॉल्व करना है, बच्चों ने ये समझना तो छोड़ ही दिया है, या उन्होंने ये चीज़ तो समझा ही नहीं है। वो क्वेश्चन को पढ़ते हैं और सीधा पेन उठा के सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। गलती यहीं पर हो जाती है बच्चों। तो आज मैं बताऊंगा कि आप इन गलतियों को कैसे सुधार सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन वर्मा और आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने YouTube channel ABC classes maths from the beginning. मेरे चैनल का नाम ही है मैथ्स फ्रॉम द बिगनिंग. इसका मतलब है गणित को बिल्कुल शुरुआत से सीखें, है ना। मैं अपने चैनल पर गणित पढ़ाता हूं और आपको ये बताना चाहता हूं कि गणित को मैं बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट से लेके चलता हूं। क्वेश्चन को पढ़ा कैसे जाता है और उसको पढ़कर समझा कैसे जाता है कि हमें सॉल्व कैसे करना है, क्वेश्चन लाइन बाय लाइन क्या कह रहा है, ये सारे कंसेप्ट को आप मेरी क्लास में सीख सकेंगे। ऐसे बच्चे जो अभी तैयारी करना शुरू करने जा रहे हैं या ऐसे बच्चे जो साल भर से दो साल से तैयारी कर रहे हैं लेकिन आज तक गणित उनके लिए बहुत कठिन बना हुआ है, वो नहीं समझ पा रहे हैं कि मैं गणित को कैसे सॉल्व करूं। ऐसे बहुत से बच्चों से मैं मिला हूं जो डेढ़ साल दो साल से तैयारी कर रहे हैं लेकिन आज भी गणित उनकी एक परेशानी बनी हुई है। बच्चों, मैं ये विश्वास दिलाना चाहता हूं आपको, मेरी क्लास में आपको गणित अब कठिन नहीं लगेगा, क्योंकि मैं ऐसा पढ़ाता हूं, उसको सॉल्व कराने का जो मेरा तरीका है, आज तक जितने बच्चों का रिव्यू मिला है मुझे, सबका कहना यही है कि बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत ही बेसिक से पढ़ाते हैं। मैं खुद की तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में जाके किसी भी वीडियो को उठाइए और आप देखिए मैं एक एक क्वेश्चन को कैसे समझाता हूँ, ठीक है। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो बच्चों, बेसिकली मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, मैथ आपके सफलता में दिक्कत बन रही है, तो अब वो दिक्कत और ज़्यादा नहीं रहेगी। आप मेरे साथ जुड़िए, मेरे चैनल पर आइए और आप देखिए कि आपका एक एक चैप्टर कैसे क्लियर होता है और आप एक एक चैप्टर में कैसे उसको सॉल्व करने का तरीका जानते हैं, कैसे आप उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और मैं ये बताना चाहता हूँ बच्चों कि आपका रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम मार्च अप्रैल में शुरू होने वाले हैं। फरवरी और मार्च मार्च तक आपके ntpc के एग्ज़ाम चल रहे हैं, उनका शेड्यूल लगा हुआ है। अप्रैल से group d का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा बच्चों। और मेरा बैच चल रहा है railway group D special batch चल रहा है, जिसमें मैंने अभी तक percentage, profit and loss, profit and loss, simple interest, compound interest, time and work and speed time and distance, problem based on trains, ये सब मैंने करा दिया है। और मेरा बैच अभी चल रहा है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जहाँ से मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ से पढ़ना शुरू कीजिए। जो मैं लेक्चर पर डे अपलोड करता हूँ, एक सप्ताह में कम से कम पाँच लेक्चर मेरे अपलोड होते हैं। पाँच से ज़्यादा हो सकता है लेकिन पाँच से कम नहीं होगा, है ना। पाँच से ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि कभी टाइम नहीं मिला तो भी मैं कोशिश करूँगा पाँच तो होना ही होना है, ठीक है। पाँच से ज़्यादा भी हो सकता है। तो आप मेरे पर डे के लेक्चर को अटेंड करिए। और मैं, मैं ये बता रहा हूँ आपको कि मैं जितना भी आपको पढ़ा रहा हूँ ना मैथ में, जितना भी एक लेक्चर में जितना क्वेश्चन कराता हूँ, आपने अभी तक जहाँ से भी नोट्स बनाया है उसको संभाल के किनारे रखिए। और मैं जितना आपको बता रहा हूँ, जो जो क्वेश्चन करा रहा हूँ उसको एक नोट्स में बनाइए, ठीक है, और उसी क्वेश्चन को आप रिवाइज करिए। अगले दिन मेरा लेक्चर होगा, फिर उस पिछला आप उसको रिवाइज करके अगले लेक्चर को अटेंड करिए। और मेरे पिछले जो टॉपिक ख़त्म हो चुके हैं, एक एक करके आप उनको धीरे धीरे ख़त्म करके मेरे बराबर, जो बच्चे अभी नए हैं वो मेरे बराबर आ जाएं धीरे धीरे, और जो बच्चे ऑलरेडी जुड़े हुए हैं वो तो साथ में चल ही रहे हैं। बच्चों, रेलवे ग्रुप डी की भर्ती जो है बहुत बड़ी, बहुत बड़ी भर्ती है, जिसमें सफलता मिल गई तो समझिए आगे आपका जीवन बहुत ही उज्जवल हो जाएगा, ठीक है। अभी तो ये हालात हो गए हैं कि भर्ती के नाम पर वैकेंसीज आना बहुत ही मतलब मुश्किल हो गया है। एसएससी सीजीएल में पहले बारह हज़ार चौदह हज़ार वैकेंसी आती थी, अब छः हज़ार वैकेंसी आ रही है, पाँच हज़ार आ रही है। हर जगह जहाँ वैकेंसी बहुत ज़्यादा आती थी अब वो घट के बहुत ही कम हो गई है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं बस आपसे इतना चाहता हूँ, इस सुनहरे मौके को बिल्कुल भी जाने मत दें, है ना, बिल्कुल भी जाने मत दें और इसे बिल्कुल हासिल करके रहना है। मैं आपके साथ जुड़ा हूँ, आप मेरे साथ जुड़ जाइए, ठीक है। मैथ आपके लिए अब दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है ना। मैं यहाँ पर आपको ये श्योरिटी दे के पढ़ा रहा हूँ, मैथ में 25 क्वेश्चन आते हैं और आपके 20 क्वेश्चन मेरे नोटबुक से उसी टाइप के क्वेश्चन फंसेंगे। मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा आपसे कि 25 के 25 क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा और आप करके च-, चले आओगे।
क्योंकि एग्जाम में ना एग्जामिनर जो होता है कुछ क्वेश्चन तो ऐसे सेट करता ही है जो थोड़े से टफ होते हैं और थोड़े से ट्रिकी होते हैं, लेकिन रेलवे ग्रुप डी के जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत ही आसान लेवल के होते हैं, बिगिनर लेवल के होते हैं। और बच्चों मैं आपको बिगिनर से इन, अ, हाई लेवल तक पढ़ाऊंगा, लेकिन पैटर्न टोटली बेस्ड होगा railway के एग्जाम पर। तो बच्चों एक बार भरोसा कर कर आप मेरे चैनल पे जुड़िए, सब्सक्राइब करिए और इतना सा थोड़ा सा धैर्य रखिए, थोड़ा सा आपका समय से पहले आपको मैथ ख़त्म कराने की जिम्मेदारी मेरी है, ठीक है। मैं बिल्कुल इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए तैयार हूं और मेरा क्लास बहुत ही शानदार चल रहा है। एग्ज़ाम से पहले जिम्मेदारी को अपने निभा भी दूंगा, ख़त्म कर दूंगा और आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी सॉल्व कराने की जिम्मेदारी मेरी है। जितना मैं बता रहा हूं उतना आप मैथ में करो। बाकी जो आपके जीएस के सेक्शन है, जो जीएस के सेक्शन है आपके, और जो आपका जिस जैसे कि, अ, बायो हो गया, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, history geography and current affair हो गया एंड रीजनिंग हो गया, है ना, इनको आप अभी तक जैसे कंटिन्यू कर रहे हैं एक अच्छे तरीके से कंटिन्यू करिए। लेकिन मैथ्स, मैथ्स टोटली आप, मैं बता रहा हूँ उसकी टेंशन छोड़ दीजिए, जैसा बता रहा हूँ वैसा करिए, आपके 20 नंबर यहाँ पे आने तय हैं। मेरा कहने का मतलब है मैथ में जो बच्चा बिल्कुल, मैं बता रहा हूँ, जो बिल्कुल भी अभी शुरुआत करेगा ना, वो भी इस काबिल हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ, झूठ नहीं बोलूँगा। अगर आपको जीरो, जीरो लेवल से अगर आप शुरू कर रहे हो तो फरवरी और मार्च में आपको इस लेवल पे ला दूंगा कि अगर मैथ में आपने अपने 25 में से मुश्किल से 5 से 10 नंबर ही जोड़े हैं कि मैं इतने ला सकता हूं, तो मैं आपको यहां से उठा के इस लेवल पे ला दूंगा। अगर आप इतना क्वेश्चन करने के लायक हैं, 5 क्वेश्चन भी अगर आप 25 में करने के लायक हैं या नहीं भी लायक हैं, अगर जीरो से शुरू कर रहे हैं तो कम से कम 15 नंबर तो मेरे पढ़ाने से आप उठा लोगे। लेकिन अगर आपको पता है कि 5 से 10 क्वेश्चन आप कर लोगे, इतना आपको आता है, तो 20 नंबर आप उठा लोगे मैथ में, सिर्फ मेरे बनाए, मेरे पढ़ाए हुए नोट से। भरोसा तो थोड़ा सा करना पड़ेगा बच्चों, ठीक है ना। मेरे पास, मैं आपको बस 2 मिनट और लूँगा आपका। आज से 5 साल पहले जब मैंने तैयारी शुरू की थी तो मैंने भी मैथ्स बहुत पढ़ा, मैं बहुत ट्रिक देखता था कि ये चलो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ट्रिक देखते हैं। और बच्चों आपको ट्रिक, अगर ट्रिक की बात करते हो तो एम टायरा, एम टायरा, ठीक है, एम टायरा की बुक आती है, अगर आप उसको खरीद लो तो जितने भी चैप्टर हैं हर क्वेश्चन के लिए एक ट्रिक है। अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ा और आपने 50 क्वेश्चन लगाए तो आपको 40 ट्रिक मिल जाएगा। लेकिन मैं बता रहा हूँ आप उस बुक को बिल्कुल बंद करके रख दोगे क्योंकि उससे आपका भला नहीं होने वाला।
आप इतनी ट्रिक कैसे याद कर सकते हो? और क्या जो क्वेश्चन आप याद करके जाओगे, जो याद करके, जो ट्रिक याद करके जाओगे, क्या पैटर्न बिल्कुल वही सेम होगा? ऐसा मैथ में नहीं होता है बच्चों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो जाता है, ठीक है, तो आपका ट्रिक काम नहीं करेगा। इसलिए बच्चों मैं मैथ्स को ना बिल्कुल बेसिक से पढ़ाता हूँ कि क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा चेंज भी हो गया तो आप उसको समझ जाओगे कि ये कह क्या रहा है, ऐसा पढ़ाता हूँ मैं, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि 20 नंबर आप जोड़ सकते हो मेरे पढ़ाने से। अभी तक आप जितना भी टारगेट लेके चल रहे हो रीजनिंग से, रीजनिंग से और जीएस से, ठीक है बच्चों, और ये आपका मैथ हो गया, ये आपका मैथ हो गया। यहाँ से आपने जो भी टारगेट सेट किया है उसमें 20 नंबर और जोड़ लो, है ना। अगर आपने जीएस में सोच रखा है कि मैं 25 ले आऊँगा और यहाँ पे भी 25 ले आऊँगा, तो 20 नंबर आप मैथ में जोड़ लो, आपके 70 मार्क्स कहीं नहीं गए हैं। 70 मार्क्स का मतलब आप समझते हैं, पिछली बार की भर-, पिछली बार जो भर्ती हुई थी group d की, उससे कंपेयर करें ना, अगर आपका रॉ मार्क्स 70 आता है, 70 क्या 65 भी आता है ना, तो आपका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है, आपका सिलेक्शन पक्का है। इतना भी आता है तो आपका सिलेक्शन पक्का है, क्योंकि पिछली बार के कट ऑफ मैंने देखे हैं, इतना आने के बाद नॉर्मलाइजेशन भी होता है। लेकिन मैं आपसे कहूँगा 70 बना के चलिए, झूठ नहीं बोलना है कि आप 85 बनाइए, 90 बनाइए, नहीं, आप इतनी मेहनत करिए कि 70 नंबर आपके आने चाहिए। इतने अगर आपके आ गए, आपका सिलेक्शन पक्का है, फिर आगे आप फिजिकल की तैयारी करिएगा, ठीक है। तो बच्चों बिल्कुल पढ़ाई बहुत अच्छे से करिए और मेरे चैनल से जुड़ जाइए मैथ्स को बिल्कुल मजबूत करने के लिए कि अब मैथ्स आपके बीच में दिक्कत नहीं करेगा आपकी सफलता के रास्ते में, ठीक है। और group d में सिलेक्शन लेना ही लेना है, क्योंकि अगर आप एक बार सोच लो, एक बार सोचो, अगर इसमें सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपके पास आगे क्या रास्ता रह जाएगा। अगर आप group d जैसे एग्जाम में सिलेक्शन नहीं ले पा रहे हैं तो आगे जो आपका लेखपाल की भर्ती आएगी, लेखपाल की भर्ती आएगी, दरोगा की भर्ती आएगी, मुश्किल से 4000 5000 अगर सीट आता है, है ना बच्चों, 4000 5000 सीट आता है, 20-25 लाख बच्चे यूपी से भरेंगे, तो वहाँ पे कंपटीशन कितना ज़्यादा होगा, आपने कभी सोचा है? तो जो मौका अभी आपके सामने है इसको तो नहीं छोड़ना है, उसके बाद देखा जाएगा, जो भी तैयारी करिएगा, करना होगा करिएगा, नहीं तो आप ज्वाइन करिए railway को, ठीक है। बहुत सुनहरा मौका है, आपकी उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं बस आपसे विदा चाहूँगा और आप मेरे बस इतना कहना चाहूँगा, मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, जो भी तैयारी कर रहे हैं और जिनको मैथ्स बिल्कुल सीखना है, बेसिक से सीखना है, कंसेप्ट के साथ सीखना है, कोई ट्रिकबाजी नहीं चलती है, ठीक है ना, कंसेप्ट के साथ सीखना है। ट्रिक मैं बताता हूँ लेकिन कंसेप्ट के बिना मैं ट्रिक नहीं बताता, ठीक है ना बच्चों। तो ठीक है बच्चों, Thank you so much, आपने मेरा वीडियो देखा और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। Thank you so much.